Hello friends, good evening to all. एक बार फिर से आप सब लोगों का Nursing education यूट्यूब चैनल के ऊपर हार्दिक स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं NORCET 2023 के लिए N Clex series endocrine system part two के अंदर कुछ और इंपॉर्टेंट एमसीक्यू की बात करेंगे। इससे पहले हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम को ख़त्म किया, उसके बाद Endocrine System का कुछ बेसिक चीज़ों को पढ़ा। उसके बाद हम Endocrine System की जो इंपॉर्टेंट डिजीज़ रहती हैं, जो एग्जाम के अंदर ज़्यादा पूछी जाती हैं, उसके कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो एनक्लेक्स के हैं वो सारे सॉल्व करेंगे। और आपको हर एमसीक्यू के पीछे रेशनली बताया जा रहा है कि इसका आंसर ये है तो क्यों है। इन चीज़ों को समझने की कोशिश करें, अपने थ्योरेटिकल पोर्शन को मजबूत बनाएँ। Endocrine System बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत छोटा सब्जेक्ट, अ, सिस्टम है, इसको बहुत अच्छे से पढ़ें। उसके बाद में इसके डिजीज़ पोर्शन को पढ़ें और इसके एमसीक्यू लगातार प्रैक्टिस करें। जितनी ज़्यादा आप एमसीक्यू प्रैक्टिस कर सकते हैं उतनी करें, ताकि आप एग्जाम के अंदर यही प्रैक्टिस आपका परफेक्शन दिखाएगी और आपका रिजल्ट डिसाइड करेगी। क्योंकि सिर्फ आप थ्योरेटिकल पोर्शन को पढ़ते हैं तो आपको ये समझ में नहीं आता है, आप खुद का एनालिसिस नहीं कर पाते हो कि क्या चीज़ आपको आती है और क्या समझ में नहीं आया है। इसीलिए लगातार एमसीक्यू प्रैक्टिस करें। जहाँ कहीं पे भी आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस करने को मिलता है आप ज़रूर एमसीक्यू प्रैक्टिस करें, क्योंकि एग्जाम के अंदर आपको क्या करना है, एग्जाम के अंदर एमसीक्यू ही सॉल्व करने हैं। इसीलिए लगातार एमसीक्यू प्रैक्टिस करें। जितना मुझे टाइम मिलता है मैं एग्जाम तक लगातार सारी चीज़ें अपलोड कर दूँगी जो एग्जाम के अंदर आपको पूछी जाएगी। और आप लोगों को थ्योरेटिकल पोर्शन को अच्छे से पढ़ना है ताकि एमसीक्यू समझने में आपकी क्या है, ईजी रहेगा। जैसे मान लो आप थायराइड ग्लैंड को पढ़ रहे हो तो आपको समझना सबसे पहले क्या है, थायराइड ग्लैंड अपनी बॉडी के अंदर कहाँ होती है, उसका वेट कितना होता है, कैसे काम करती है, कौन से हार्मोन रिलीज़ करते हैं और ये हार्मोन अपनी बॉडी के अंदर क्या काम करते हैं। फिर इसके डिसऑर्डर हैं जैसे हाइपोथायरॉयडिज्म है, हाइपरथायरॉयडिज्म है, इसके कुछ क्लासिकल सिम्टम हैं उसको पढ़ें। इसके अंदर नर्सिंग इंटरवेंशन क्या रहेंगे, कौन सी ड्रग दी जाती है और उस ड्रग के क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, क्या एडवर्स इफेक्ट हो सकते हैं, वही सारी चीज़ें पढ़नी है। उसके हर चीज़ के पीछे अगर आपको क्यों और कैसे पता है तो एग्जाम के अंदर कुछ भी पूछा जाएगा उससे रिगार्डिंग आप उसका जवाब हंड्रेड परसेंट सही दे पाओगे और सिलेक्शन नहीं, बहुत अच्छी रैंक निकाल सकते हो। तो आज का हमारा फर्स्ट एमसीक्यू है आप सबके लिए। The nurse is completing a health assessment of 42-year-old female with suspected grave disease. The nurse should assess the client for. मरीज़ किसके साथ में हॉस्पिटल में आया है, जो मरीज़ ग्रेव डिजीज़ का है, आपको पता होना चाहिए कि ग्रेव डिजीज़ होती क्या है। अगर आपको पूछा जाए एग्जाम के अंदर the most common cause of hyperthyroidism, आपको जवाब देना है ग्रेव डिजीज़। हाइपरथायरॉयडिज्म का जो मरीज़ हाइपरथायरॉयडिज्म के होते हैं इनके अंदर मोस्ट कॉमन कोज हाइपरथायरॉयडिज्म का मोस्ट कॉमन कोज अगर आपसे पूछा जाए तो आपको जवाब देना है ग्रेव डिजीज जो होती है हाइपरथायरॉयडिज्म की क्या है, मोस्ट कॉमन कोज माना जाता है। और ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जो थायराइड ग्लैंड के अंदर क्या कर देती है, एक्सेस टी थ्री और टी फोर हार्मोन को बढ़ाने की प्रोसेस स्टार्ट कर देती है। ये फीमेल अगर आपके पास आई है तो इसके अंदर क्या सिम्टम देखे जाएँगे, अब इस चीज़ का आप जवाब तभी दे सकते हैं जब आपका बेस बहुत अच्छा हो। जैसे मान लो थायराइड ग्लैंड है, थायराइड ग्लैंड से कौन से हार्मोन बनते हैं, टी थ्री और टी फोर बनते हैं। टी थ्री और टी फोर अपनी बॉडी के अंदर क्या काम करते हैं, बी एम आर को मेंटेन करते हैं, यानी कि बेजल मेटाबॉलिक रेट को कंट्रोल करने का काम ज़्यादातर किसका रहता है, टी थ्री और टी फोर हार्मोन का रहता है। तो जो मरीज जो है ग्रेव डिजीज़ का, यानी कि इसके अंदर क्या है, टी थ्री टी फोर ज़्यादा बन रहे हैं, अगर ये ज़्यादा है इसका मतलब क्या है, मेटाबॉलिक रेट ज़्यादा है। जितनी ज़्यादा मेटाबॉलिक रेट रहेगी उतना ज़्यादा हार्ट को काम करना पड़ेगा, इसलिए मरीज़ हार्ट के भी कैसा काम करेगा, फास्ट काम करेगा। जितनी ज़्यादा मेटाबॉलिज्म होगा उतनी ज़्यादा हीट बनेगी, इसलिए ये मरीज़ कैसा रहेगा, हीट इंटॉलरेंस वाला रहता है। एक्सेस हीट जो होती है अपना नर्व सिस्टम टॉलरेट नहीं कर पाता है, इसीलिए ऐसे मरीजों का टेम्परेचर रेगुलेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें जब आप थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा और फिर आप ऐसे चीज़ों का जवाब आसानी से दे पाएंगे। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है एनोरेक्सिया, ऑप्शन बी के अंदर लिखा है टैकीकार्डिया, ऑप्शन सी के अंदर लिखा है वेट गेन, ऑप्शन डी के अंदर लिखा है cold skin. Weight gain, anorexia और कोल्ड स्किन, ये सारी चीज़ें किसके अंदर देखी जाएगी, जो मरीज़ किसका है, हाइपोथायरॉयडिज्म वाला। कैसा है, जिन मरीजों के अंदर थायराइड हार्मोन का लेवल क्या है, टी थ्री टी फोर का कम है, ऐसे मरीजों के अंदर एनोरेक्सिया रहेगा, वेट गेन होगा और कोल्ड स्किन होगा। इसका क्या रीजन है, जब भी बॉडी के अंदर टी थ्री टी फोर कम होंगे तो ऐसे मरीजों के अंदर मेटाबॉलिज्म लो होगा, डाइजेशन लो होगा, तो डाइजेशन कम हो रहा है तो ऐसे मरीजों के अंदर वेट गेन ज़्यादा होगा। जब डाइजेशन नहीं हो रहा है तो मरीज़ को भूख भी ज़्यादा नहीं लगी तो वो मरीज़ कैसा रहेगा, एनोरेक्सिया वाला रहेगा। जब मेटाबॉलिज्म मेटाबॉलिक रेट कम है तो ऐसे मरीजों के अंदर हीट जनरेट भी कम हो रहा है तो वो मरीज़ कैसा रहेगा, कोल्ड इंटॉलरेंस वाला रहेगा, यानी कि उनकी स्किन भी कैसी रहेगी, कोल्ड रहेगी। तो ये तीनों सिम्टम किसके अंदर देखे जाएंगे, जो मरीज़ क्या है, हाइपोथायरॉयडिज्म वाला है। और जो मरीज़ हाइपरथायरॉयडिज्म वाला है उसको भूख भी ज़्यादा लगेगी, उसका बेजल मेटाबॉलिक रेट ज़्यादा है, मरीज़ का हार्ट भी फास्ट काम करेगा, मरीज़ के अंदर क्या है, हीट जनरेट ज़्यादा होगी तो उसका टेम्परेचर भी कैसा रहेगा, ज़्यादा रहेगा। और जब मरीज़ के अंदर मेटाबॉलिज्म बहुत अच्छा हो रहा तो उस मरीज़ का वेट गेन कभी भी नहीं होगा, उसका वेट क्या होगा, लॉस होगा। इसीलिए answer B is the correct answer. Heart fast काम कर रहा है क्योंकि बी एम आर ज़्यादा है तो B is the correct answer. मरीज़ कैसा रहेगा, टैकीकार्डिया वाला रहेगा, इसका आंसर क्या रहेगा, B. B is the correct answer. Next MCQ अपना, which when conducting a health history fem-, with a female client with thyrotoxicosis, the nurse should ask the about which of the following changes in menstrual cycle. जब आप हेल्थ हिस्ट्री कंडक्ट कर रहे हो, मरीज़ किसका है, थायरोटॉक्सिकोसिस का है, और ऐसे मरीजों के अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल की हिस्ट्री कैसी रहेगी, थायरोटॉक्सिकोसिस वाली कंडीशन कैसी होती है, बहुत ज़्यादा थायराइड हार्मोन का बढ़ना क्या कंडीशन है। जब मरीज़ के अंदर टी थ्री और टी फोर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो मरीज़ की बॉडी के लिए टॉक्सिक कंडीशन हो जाती है, इसीलिए इस कंडीशन को अब नाम क्या देते हैं, थायरोटॉक्सिकोसिस के नाम से जाना जाता है। जो मरीज़ ग्रेव डिजीज़ का है, जो मरीज़ हाइपरथायरॉयडिज्म का है, जो मरीज़ थायरोटॉक्सिकोसिस का है, उसके अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल की कैसी हिस्ट्री रहेगी ये आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है डिसमेनोरिया, ऑप्शन बी के अंदर लिखा है मेट्रोरेजिया, ऑप्शन सी के अंदर लिखा है ओलिगोमेनोरिया और ऑप्शन डी के अंदर लिखा है मेनोरेजिया।
डिसमेनोरिया का मतलब होता है पेनफुल मेंस्ट्रुअल साइकिल का आना, उस कंडीशन, ये कंडीशन फिजियोलॉजिकल भी होती है, कई बार लोकल हार्मोन का एक्सेस सिक्रेशन क्या है, डिसमेनोरिया कंडीशन पैदा कर देता है, कई बार ये कंडीशन पैथोलॉजी भी हो सकती है। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है मेट्रोरेजिया, तो मेट्रो वर्ड किसके लिए यूज किया जाता है, जो यूट्रस के लिए, जो अपना यूट्रस होता है फीमेल के अंदर, उसके लिए क्या कौन सा वर्ड यूज किया जाता है, मेट्रो। और रेजिया का मतलब होता है डिस्चार्ज, तो ये क्या है, यूट्रस से डिस्चार्ज कब होता है, जीरो से अट्ठाईस दिन की जो अपनी मेंस्ट्रुअल साइकिल नॉर्मली होती है, इसके बीच में, इसके बीच में कभी भी ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, उस कंडीशन को अपन क्या बोलते हैं, मेट्रोरेजिया। ऑप्शन सी के अंदर लिखा है ओलिगोमेनोरिया, तो ओलिगोमेनोरिया के अंदर क्या होता है, जो फीमेल होती हैं उसके अंदर जब मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है तो normally three to five day उसके अंदर क्या है, ब्लीडिंग डे रहते हैं। तो ऐसी कंडीशन जो फीमेल कैसी है, ओलिगोमेनोरिया वाली, तो इसके अंदर लेस देन टू डे क्या है, ब्लीडिंग डे रहते हैं और बहुत ज़्यादा जो है स्केंटी ब्लड लॉस आता है, यानी कि बहुत कम ब्लड लॉस होता है। लेस देन टू डे के अंदर क्या है, ब्लीडिंग फेज खत्म हो जाती है, तो वो कंडीशन क्या होती है, ओलिगोमेनोरिया वाली होती है। ऑप्शन डी के अंदर लिखा है मेनोरेजिया, तो मेनोरेजिया का मतलब होता है कि जो आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल है जीरो से अट्ठाईस दिन से ही रिपीट हो रहा है, बीच में नहीं आ रहा है, अट्ठाईस दिन से ही रिपीट हो रहा है, लेकिन ये जो थ्री टू फाइव डे जो ब्लीडिंग डे है ये बढ़ कर के कितने हो जाएंगे, सात दिन तक हो जाएगा, यानी कि पॉलीमेनोरिया हो जाएगा। इसको आप पॉलीमेनोरिया भी बोल सकते हो। सात दिन तक होगा। और ये ब्लीडिंग जब होनी होती है, नॉर्मली जो एट्टी एम एल तक ब्लड लॉस होता है इस फीमेल के अंदर, जो फीमेल मेनोरेजिया वाली है इसके अंदर एट्टी एम एल से ज़्यादा यानी कि एक्सेस ब्लड लॉस होता है। मेंस्ट्रुअल साइकिल का रिपीटेशन तो नॉर्मल साइकिल से ही हो रहा है, लेकिन उसके अंदर ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होती है, उस कंडीशन को अपन बोलते हैं मेनोरेजिया। एक कंडीशन हम पढ़ते हैं मेनोमेट्रोरेजिया, उसके अंदर क्या है, कभी भी ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, जब होती है तो बहुत ज़्यादा होती है, तो ये कंडीशन फीमेल के लिए बहुत ज़्यादा घातक होती है। और ऐसी कंडीशन में जब हार्मोनल मैनेजमेंट नहीं कंप्लीट होता तो ऐसी कंडीशन में कई बार you-, uterus को निकाल के हिस्टेक्टमी भी करनी पड़ती है। तो मेनोमेट्रोरेजिया वाली कंडीशन जो है फीमेल के लिए बहुत ज़्यादा घातक होती है, फीमेल एनीमिक हो जाती है, बॉडी के अंदर आयरन की बहुत ज़्यादा कमी आ जाती है। पर साइकिल के अंदर अगर आपको पूछे कितना आयरन लॉस होता है तो आपको जवाब देना है थर्टी मिलीग्राम। कितना होता है, थर्टी मिलीग्राम जो है पर साइकिल के अंदर आयरन नॉर्मली लॉस होता है फीमेल के अंदर। तो ये जो फीमेल थायरोटॉक्सिकोसिस वाली है, इस फीमेल के अंदर क्या देखा जाएगा, मेट्रोरेजिया देखा जाएगा। क्या देखा जाएगा, मेट्रोरेजिया देखा जाएगा, यानी कि ये जो जीरो से अट्ठाईस दिन का साइकिल के इसके बीच में कभी भी टेन डेज से, कभी सेवन डेज से, कभी फिफ्टीन डेज से ऐसे ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, तो ये कंडीशन क्या है, मेट्रोरेजिया। और ये किसके साथ में देखी जाती है, जो मरीज हाइपरथायरॉयडिज्म के हैं, ग्रेव डिजीज के या थायरोटॉक्सिसिस वाले मरीज हैं, उनके अंदर ये मेट्रोरेजिया देखी जाती है। मेनोरेजिया वाली कंडीशन जो है ये किसके साथ में रहती है, जो मरीज हाइपोथायरॉयडिज्म वाले होते हैं उनके अंदर देखी जाती है। तो इसका आंसर क्या रहेगा, B, B is the correct answer. Next MCQ.
A 34 year old female is diagnosed with hypothyroidism. The nurse should assess the client for which of the following? Select all that apply. ये एमसीक्यू कैसा है? सिलेक्ट ऑल that apply वाला है। इसके अंदर आपको बताना है मरीज के अंदर हाइपोथायरॉयडिज्म वाले सिम्टम कौन कौन से हैं, वो आपको अलग करके बताना है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है रैपिड पल्स, ऑप्शन बी के अंदर लिखा है decrease energy and fatigue, option C के अंदर लिखा है weight gain ten L B S, option D के अंदर लिखा है fine thin hair with hair loss, option E के अंदर लिखा है कॉन्स्टिपेशन और ऑप्शन एफ के अंदर लिखा है मेनोरेजिया। तो रैपिड पल्स हमने अभी पढ़ा था किसके अंदर देखा जाएगा, टैकीकार्डिक कंडीशन किसके अंदर रहती है, जिसके अंदर हार्मोन का लेवल ज़्यादा है, कौन से हार्मोन का, टी थ्री और टी फोर का लेवल ज़्यादा है, यानी कि मरीज हाइपरथायरॉयडिज्म का है, उसके अंदर देखा जाएगा। तो ऑप्शन ए तो क्या हो गया, बाहर हो गया। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है डिक्रीज एनर्जी एंड फटीग, बिल्कुल ये क्या कंडीशन देखी जाएगी हाइपोथायरॉयडिज्म वाले, ऐसे मरीजों के अंदर बेजल मेटाबॉलिक रेट कम होती है, इसीलिए इन मरीजों के अंदर एनर्जी लेवल भी लो रहता है और ऐसे मरीज बहुत जल्दी थक जाते हैं, फटीग वाले होते हैं, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन सी के अंदर लिखा है वेट गेन, बिल्कुल जब मेटाबॉलिक रेट कम है तो आपका डाइजेशन प्रॉपर नहीं हो रहा, तो ऐसी कंडीशन में आपकी बॉडी के ऊपर फैट चिपकती जाएगी और आपके स्किन फोल्ड कैसे हो जाएंगे, थिक हो जाएंगे, तो ये कंडीशन भी हाइपोथायरॉयडिज्म के अंदर देखी जाती है। ऑप्शन डी के अंदर लिखा है fine thin hair with hair loss, इस मरीज़ के जो है स्किन की भी थिक होती है और हेयर भी थिक होते हैं, ऐसे मरीजों के अंदर हेयर लॉस वाली या थिन स्किन या थिन हेयर वाले मरीज़ नहीं होते हैं। तो ये तो कंडीशन किसके अंदर देखी जाएगी, जो मरीज़ कुशिंग सिंड्रोम के होते हैं, जो मरीज़ हाइपो हाइपरथायरॉयडिज्म के होते हैं, उनके अंदर देखा जाएगा। ऑप्शन ई के अंदर लिखा है कॉन्स्टिपेशन, जब आपकी बॉडी के अंदर टी थ्री टी फोर कम है तो मेटाबॉलिक रेट कम है, तो ऐसे मरीजों के अंदर क्या है, जब डाइजेशन स्लो हो रहा है तो कॉन्स्टिपेशन भी देखा जा सकता है। ऑप्शन एफ के अंदर लिखा है मेनोरेजिया, जी हाँ अभी मैंने आपको बताया था मेनोरेजिया किसके साथ देखा जाता है, हाइपोथायरॉयडिज्म के साथ, और मेट्रोरेजिया किसके साथ देखा जाता है, जो मरीज हाइपरथायरॉयडिज्म के होते हैं उनके साथ। तो इसका आंसर क्या रहेगा, बी, सी, ई और एफ, ये चारों कंडीशन किससे रिगार्डिंग है, जो मरीज किसका है, हाइपोथायरॉयडिज्म का है उसके साथ। तो इसका आंसर क्या रहेगा, B C E F. Next MCQ अपना, A client with thyrotoxicosis say the nurse, I am so irritable, I am having problem at work because I lost my temper very easily. Which of the following responses by the nurse would give the client the most accurate explanation of her behavior? मरीज़ का ऐसा बिहेवियर क्या है, इसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन आपको देना है, जो मरीज़ किसका है, थायरोटॉक्सिकोसिस का है। और ये मरीज़ आपको कह रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा इरिटेबल हूँ और मुझे वर्क प्लेस पे भी प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि मैं मेरा टेम्पर इजीली लॉस कर देता हूँ, तो ये चीज़ इसके साथ क्यों हो रही है, ऐसा आपसे ये पूछ रहा है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है your behaviour is caused by temporary confusion brought on by your illness. ये चीज़ आपको मरीज़ को नहीं बोलनी है। क्यों नहीं बोलनी है? कन्फ्यूजन वाली कंडीशन कब होती है, जब मरीज़ कैसा हो, नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर वाला हो या मरीज़ कैसा हो, साइकेट्रिक मरीज़ हो, ऐसे मरीजों के अंदर देखा जा सकता है। तो जब थायराइड हार्मोन अब नॉर्मल होते हैं तो ऐसी कंडीशन में कन्फ्यूजन वाली कोई कंडीशन होती नहीं है। ऑप्शन सी के अंदर लिखा है your behaviour is caused by your worrying about your seriousness of your health.
illness. ये आपके अंदर ऐसे इसलिए सिम्टम आ रहे हैं क्योंकि अपनी डिजीज़ को लेकर के आप बहुत वरिंग हैं, इसीलिए तो ये चीज़ भी आपको नहीं बोलना। आपको क्या करना है, जो चीज़ उसके साथ हो रही है उसका एक्सप्लेनेशन देना है, उसके घर की चीज़ों का, आसपास की चीज़ों का, उसकी पर्सनल लाइफ का, ऐसे वैसे एक्सप्लेनेशन आपको नहीं देने होते हैं। जब भी मरीज़ आपको एमसीक्यू कुछ भी पूछ लेता है, यानी कि मरीज़ आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो आपको उसका डायरेक्ट जवाब देना होता है, जो पूछा जा रहा है उसका जवाब देना है, उसके आसपास की चीज़ों को डिस्कशन नहीं करना है। ऑप्शन डी के अंदर लिखा है your behaviour is caused by the stress of trying to manage career and cope with illness. आप अपने करियर को मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं और अपनी इलनेस से भी लड़ रहे हैं, इसलिए आपके साथ ऐसा हो रहा है, तो ऐसी चीज़ भी आपको जवाब नहीं देना है। आपको क्या बोलना है, your behaviour is caused by excess thyroid hormone in your body system. बिल्कुल ये आपको बोलना है कि जो मरीज़ जो है ग्रेव डिजीज़ के होते हैं, जो मरीज़ हाइपर थायरॉयडिज्म वाले होते हैं, जो मरीज़ कैसे हैं थायरोटॉक्सिसिस वाले होते हैं, ऐसे मरीजों के अंदर T three T four hormone का लेवल ज़्यादा रहता है, इसीलिए ऐसे मरीजों के अंदर ऐसे सिम्टम नॉर्मली देखे जाता है। ये कंडीशन कैसी है, नॉर्मली है, इस बीमारी के साथ में ये कंडीशन नॉर्मल है, ये आपको उसको एक्सप्लेन करना है। और इसका आंसर क्या रहेगा, B, B is the correct answer. Next MCQ अपना, Serum concentration of thyroid hormone and thyroid stimulating hormone are tested ordered for the client with thyrotoxicosis. Which of the laboratory value are indicative of thyrotoxicosis? कौन सी वैल्यू इंडिकेट करेगी इस मरीज के अंदर थायरोटॉक्सिकोसिस है, उसके अंदर देखना आपको क्या है, टी थ्री टी फोर देखना है और उसके साथ में क्या देखना है, टी एच एस देखना है। जब भी मरीज के अंदर थायराइड हार्मोन ज़्यादा होता है तो ऐसी कंडीशन में टी थ्री टी फोर बढ़े हुए होंगे, लेकिन टी एच एस हमेशा लो रहेगा। इसका क्या रीजन है, जब बॉडी के अंदर जो है सफिशिएंट कोई भी हार्मोन होता है तो ऐसी कंडीशन में नेगेटिव फीडबैक सिस्टम काम करता है और वो जाके हाइपोथैलेमस को बोलता है कि अभी इस हार्मोन की ज़रूरत नहीं है, आपको इस हार्मोन को और नहीं बनाना है। तो ऐसी कंडीशन में हाइपोथैलेमस मास्टर ग्लैंड को बोलता है, पिट्यूटरी ग्लैंड को, कि इस हार्मोन को और नहीं बनाना है। और टी एच एस हार्मोन कौन भेजता है, पिट्यूटरी ग्लैंड भेजती है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। इसीलिए जब बॉडी के अंदर थायराइड हार्मोन ऑलरेडी एक्सेस हो रहे हैं तो ऐसी कंडीशन में pituitary gland T H S hormone नहीं भेजती हैं और इसीलिए टी एच एस हार्मोन कैसा रहेगा, लो, और टी थ्री टी फोर बढ़ा हुआ रहेगा इस कंडीशन के साथ में। और ये कौन से ऑप्शन में लिखा है ये आपको ढूंढना है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है elevated thyroid hormone concentration and normal T H S. Elevated तो रहेंगे लेकिन टी एच एस नॉर्मल नहीं होता है, कैसा होता है, कम होता है। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है elevated T H S and normal thyroid hormone concentrate. Normal thyroid hormone अगर है तो ना तो हाइपो है ना हाइपर है, कंडीशन ही कोई पैदा नहीं होती है, कोई डिसऑर्डर ही पैदा नहीं होता है, तो ये कंडीशन भी इसके अंदर नहीं होगी। ऑप्शन सी के अंदर लिखा है decrease thyroid hormone concentration and elevated T H S. ये किसके अंदर देखा जाएगा, जो मरीज किसका है, हाइपोथायरॉयडिज्म का, जो मरीज किसका है, हाइपोथायरॉयडिज्म का जो मरीज़ है हाइपो वाला, उसके अंदर ये कंडीशन देखी जाएगी कि उसके अंदर टी थ्री टी फोर तो क्या है, कम है, लेकिन टी एच एस क्या है, बढ़ा हुआ है। क्योंकि जब भी बॉडी के अंदर कोई हार्मोन कम हो तब पॉजिटिव फीडबैक सिस्टम काम करेगा और हाइपोथैलेमस को बोलेगा कि ये वाला हार्मोन बॉडी के अंदर चाहिए, और हाइपोथैलेमस मास्टर ग्लैंड को ऑर्डर करता है कि आपको क्या करना है, ये हार्मोन बनवाना है उस ग्लैंड से। तब पिट्यूटरी ग्लैंड क्या करेगी, अपना स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो टी एच एस है उसको भेजेगी और थायराइड ग्लैंड को बोलेगी कि टी थ्री टी फोर बनाओ, लेकिन उस थायराइड ग्लैंड के अंदर ही प्रॉब्लम है, उसकी वजह से थायराइड हार्मोन नहीं बन रहे हैं। तो ऐसी कंडीशन में टी थ्री टी फोर के कंसंट्रेशन तो रहेगी कम और एलिवेटेड कौन रहेगा, टी एच एस। तो ये किसके अंदर देखा जाएगा, हाइपोथायरॉयडिज्म के अंदर देखा जाएगा। ऑप्शन डी के अंदर बिल्कुल करेक्ट लिखा है कि थायराइड हार्मोन की कंसंट्रेशन तो ज़्यादा रहेगी लेकिन कौन कम रहेगा, टी एच एस रहेगा। तो इसका आंसर क्या रहेगा, D. D is the correct answer. ऐसी कंडीशन के अंदर टी एच एस हमेशा लो रहता है। Next MCQ, the nurse should teach the client to prevent corneal irritation from mild exophthalmos. Exophthalmos क्या होता है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। एक्सोप्थैलेमस के अंदर अपना जो आई बॉल है ये क्या है, आउटसाइड प्रोट्यूज हो जाता है, बहुत बड़ी बड़ी आंखें देखती हैं, उस कंडीशन को अपन क्या बोलते हैं, एक्सोप्थैलेमस। और ये किसके साथ में रहता है, जो मरीज़ ग्रेव डिजीज़ का है, जो मरीज़ हाइपरथायरॉयडिज्म का है, जो मरीज़ थायरोटॉक्सिकोसिस का है, इन कंडीशन के अंदर एक्सोप्थैलेमस देखा जाता है। और एक्सोप्थैलेमस का मतलब होता है protrusion of eye ball. Eye ball का बहुत ज़्यादा प्रोट्रूजन होता है आउटसाइड, ऐसी कंडीशन में अपना ब्लिंकिंग रिफ्लेक्स भी उसको आराम से कवर नहीं कर पाता है। ऐसे मरीजों के अंदर कॉर्नियल इरिटेशन होने की, कॉर्नियल अल्सर होने का बहुत ज़्यादा चांसेज रहते हैं। इसको प्रिवेंट करने के लिए आप क्या इंतजाम करेंगे, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है massaging the eye at regular interval, जो किसी भी आँख का मसाज करना इसका ट्रीटमेंट नहीं है, तो ये आपको नहीं बताना है। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है instilling on ophthalmic anaesthetic agent as order, तो ऐसे मरीज जिन मरीजों के अंदर आई के अंदर पेन की कम जो है कंप्लेन रहती है, वो मरीज एनेस्थेटिक एजेंट यूज़ करेंगे। ऐसे मरीजों के अंदर कॉर्नियल अल्सर जो है, कॉर्नियल इरिटेशन को प्रिवेंट एनेस्थेटिक एजेंट से नहीं किया जा सकता। ऑप्शन डी के अंदर लिखा है covering both eye with moist gauze, तो मॉइस्ट गॉज मरीज लगा सकता है, लेकिन ये ट्वेंटी फोर आवर मरीज अप्लाई करके नहीं रख सकता, क्योंकि उसको और भी ज़िंदगी में काम करने हैं और भी पढ़ाई करनी है और NORCET में सेलेक्ट होना है, इसीलिए ऐसे मरीज जो है वो क्या नहीं कर सकते, लगातार आई को कवर करके नहीं रख सकते। इसलिए आपको उसको बेस्ट जो है एडवाइस क्या देनी है कि आप क्या करो, वियरिंग डार्क कलर्ड ग्लासेज, आप क्या करो डार्क कलर के गॉगल्स लाओ और उसको यूज करो, यही आपके कॉर्निया के इरिटेशन को प्रिवेंट कर सकता है। तो answer C is the correct answer. Next MCQ अपना प्रोपाइल थियोयूरेसिल एक ड्रग है जिसको पीटीयू के नाम से बोला जाता है, is prescribed for the client with Grave disease, जो मरीज ग्रेव डिजीज का उसको पीटीयू लिखा है। The nurse should teach the client to immediate report which of the following, आपको बताना है, नर्स उसको टीच करी है कि ये ड्रग आप ले रहे हो और इसके साथ में आपको कौन सा सिम्टम आए तो जल्दी से डॉक्टर के पास आ जाना है। ऑप्शन ए के अंदर लिखा है शॉर्ट थ्रोट, ऑप्शन बी के अंदर लिखा है painful excessive menstruation, ऑप्शन सी के अंदर लिखा है कॉन्स्टिपेशन, ऑप्शन डी के अंदर लिखा है increase urine output. Increase urine output किसके साथ में रहता है? जो मरीज डायबिटीज़ मेलाइटस का होगा, जो मरीज डायबिटीज़ इंसिपिडस का होगा, उनके साथ में यूरिन आउटपुट ज़्यादा रहता है। कॉन्स्टिपेशन कौन से मरीजों के अंदर देखा जाता है? जो मरीज हाइपोथायरॉयडिज्म के होते हैं उनके साथ देखा जाता है। पीटीयू हाइपोथायरॉयडिज्म कोज नहीं कर सकता है। पीटीयू क्या करेगा? माइल्ड हार्मोन को कम कर सकता है, लेकिन इतना लो नहीं कर सकता कि उसके अंदर हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाए। ऑप्शन बी के अंदर लिखा है पेनफुल एक्सेसिव मेंस्ट्रुएशन साइकिल, तो इसको हमने पढ़ा था डिसमेनोरिया, ये कंडीशन इसके साथ नहीं रहती है। मरीज को तो क्या करना है, उसको गले का इन्फेक्शन हो जाए, शॉर्ट थ्रोट हो जाए तो तुरंत डॉक्टर के पास आना है। इसका क्या रीजन है? ये जो पीटीयू ड्रग है इसका एडवर्स इफेक्ट क्या है? ए ग्रेनुलोसाइटोसिस। क्या है? ए ग्रेनुलो, ए ग्रेनुलोसाइटोसिस वाली कंडीशन कौन क्रिएट करती है? ये जो पीटीयू ड्रग है, प्रोपाइल थियोयूरेसिल ड्रग है, ये क्या कर देती है? ए ग्रेनुलोसाइटोसिस करती है, ल्यूकोसाइटोपेनिया करती है, अपनी जो डब्ल्यूबीसी है, अपना जो डिफेंस सिस्टम है उसके ऊपर अटैक करती है, उसके काउंट को कम कर देती है। और जब डब्ल्यूबीसी के काउंट कम होते हैं तो ऐसे मरीज जो है किसी भी इन्फेक्शन के प्रति बहुत ज़्यादा प्रोन रहते हैं। और ऐसे मरीजों को आपको क्या बोलना है कि आप पीटीयू ड्रग ले रहे हो और आपको ऐसे इन्फेक्शन वाले सिम्टम आते हैं तो जल्दी से डॉक्टर के पास आना है और डॉक्टर इस ड्रग को तुरंत क्या कर देगा, होल्ड कर देगा तब तक जब तक ये सिम्टम क्या है रिकवर नहीं हो जाए तब तक। और ये जो पीटीयू ड्रग होती है इनिशियली थ्री मंथ के अंदर ही ये मरीज़ के अंदर ऐसे एडवर्स इफेक्ट देखे जाते हैं, इसके बाद में ऐसे सिम्टम आने बहुत लेस चांसेस होते हैं। इसीलिए जब भी ये ड्रग मरीज़ को पीटीयू चलती है तो स्टार्ट जब मरीज़ को करता है तो डॉक्टर फ्रीक्वेंटली उसको फॉलोअप में बुलाता है थ्री मंथ तक, क्योंकि थ्री मंथ के अंदर ऐसे सिम्टम मरीज़ के अंदर देखे जा सकते हैं। ये क्या है, पीटीयू ड्रग के एडवर्स इफेक्ट माने जाते हैं, साइड इफेक्ट माने जाते हैं। तो आज के लिए अपना इतना ही। नेक्स्ट अपन मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। आप लोगों ने इस लेक्चर से कुछ नया सीख रहे हैं, आप कुछ नया सीख रहे हैं तो आप ज़रूर दूसरे लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी अपने साथ जुड़े और अपने एग्जाम के लिए बहुत अच्छे से कंसेप्चुअल स्टडी अपने साथ कंटिन्यू कर पाएंगे। आप सब लोगों को दूसरे लोगों का हेल्पिंग हैंड बनना है और ख़ुद की स्टडी को भी कंटिन्यू करना है। नॉर्मली होता क्या है, जब भी कोई सिलेक्टेड आदमी अपने को ऐसा कुछ बोल देता है ना कि ऐसे एमसीक्यू एग्जाम के अंदर आते हैं, तो जब अपन प्रिपरेशन करें तो अपना माइंडसेट ऐसा होता है कि अपन किसी पे भरोसा कर ही नहीं पाते कि ऐसा भी कुछ होता है क्या, ऐसा कोई एग्जाम में आता है क्या। लेकिन जिन लोगों ने चार पांच एग्जाम दिए हैं उन लोगों को एक्सपीरियंस होगा, उन लोगों को ये समझ में आ रहा होगा कि ऐसी ही चीज़ें एग्जाम के अंदर पूछी जाती हैं। लेकिन वहाँ पे इश्यू क्या रहता है, उसकी लैंग्वेज को ट्विच करते हैं वो। जो AIIMS दिल्ली का एग्ज़ाम होता है वो टफ नहीं है, उसके अंदर टफ क्या है, उसकी लैंग्वेज टफ होती है, उसकी लैंग्वेज समझ में नहीं आती है। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि आप एमसीक्यू प्रैक्टिस लगातार करें ताकि उस लैंग्वेज को समझने में आपको आसानी हो जाए। तो आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।